Hi everyone, आपका हमारी YouTube चैनल पर स्वारत है, आज इस वीडियो में हम creative writing subject का important topic पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है imagination and writing या imaginative writing, या imaginative writing, या आपके syllabus में भी दिया हुआ है ये topic and exam perspective से important है, तो आप ज़र देखेगा अंतर तक वीडियो को, साथ ही अपने friends को भी share किजेगा, and अगर हम हमारी channel पर आप नहीं आयے हैं, तो हमारी channel को ज़रूर subscribe करें, चलिए start करें… We have seen that imagination is central to the concept of creative writing, creative writing का मतलब क्या होता है? We have seen that imagination is central to the concept of creative writing . as君 Truth in episodes that new concept happening and Beij allora such as font करते हैं कुछ नया करते हैं तो उसको क्रेटिव कहा जाता है ठीक है एंड क्रेटिव राइटिग का मतलब होता है कुछ ऐसा लिखना राइटिंग सम्थिंग जो की अगर हम इमजिनेशन का मतलब देखें यहनकी इमजिनेशन का शापदिक अर्थ लिट्रल मीनिंग तो उसका मतलब होता है action of imagining कलपना करने की जो करिया होती है जब हम अपने दिमार में कुछ सोचते हैं किसी चीज की कलपना करते हैं तो उसको imagination कहते हैं जैसे आपने कई बाद देखा होगा कैसे competitions वगरा होते हैं कि आपको add to time topic दिया जाता है और आपको उसके अपर बोलना होता है ठीक है या पर poem वगरा कुछ बोलनी होती है या कोई lecture देना होता है तो जब भी आपको कोई poem वगरा लिखनी हो तो आपके मन में जो कलपना आती है उस topic से समदित वही एक अच्छी writing के लिए important होती है ठीक है जब इनसान के मन में ज्यादा आइडिया जाते हैं ज्यादा thoughts आते हैं किसी भी topics से related तो वह अच्छे से उस topic के बारे में लिख पाता है ठीक है so imagination का मतलब होता है action of imagining कुछ भी imagine करना कलपना करना किसी चीज़ की imagination कहराता है ठीक है एंड इसमें क्या होता है हम फोर्म करते हैं mental images को अपने दिमार में हम कुछ images बनाते हैं जैसे अगर आपको कहा जाए कि आप एक poem लिखिए environment के ऊपर ठीक है या फिर जो beauty है हमारे प्रकृती की ठीक है प्रकृती का जो सुंदरी है अगर आपको कहा जाए कि उस पर creative writing लिखो poem लिखो कोई ठीक है तो आपके मन में से पहले क्या आएगा आपके मन में आएगा बादला का आश कितना अच्छा होता है एना sky is so nice blue color का किता साफ लगता है जब हम आसमान को लिख लिखना है poem लिखनी है तो आपके मन में यह सारी जो बात है यह आएगी और आप इन सब का यूज करके एक creative writing अच्छे से लिख पाएंगे तो creative writing में क्या होता है imagination central role play करता है imagination का मदब होता है action of imagining कुछ imagining करने के करिया and forming mental images दिमाग में कुछ ऐसी images बनाना जो कि उस topic से related हो जिस पर हम लिखना चाहते हैं और concept of what is not actually present to the senses and हम उसमें ऐसी बातों को सोचते हैं जो कि अभी present में मौझूद नहीं है बट वो कभी न कभी exist करती रही होगी जैसे अगर आपको रात के समय कहा जाए कि आप अभी इसी वक्त एक poem बनाईए ठीक है सुरज जब उद्या होता है sunrise के उपर तो अगर आपको sunrise के उपर poem बनाने के लिए कहा जाए रात को तो अभी आप बना सकते हैं क्योंकि आपने sunrise होते हुए देखा होगा कोमन सी बात है तो यह जरूरी नहीं है जिस पर हम राइटिंग लिख रहे हैं वो उसी टाइम प्रेजेंट हो मोजूर्द हो ठीक है हो सकता है वो पहले कभी रही हो बट आपने उसको देखा और इसलिए आप उसके वाई में अच्छे से बना सकते हैं कोई भी पोईम या कोई भी ऐसे ऐनिफिंग एल्स तो अन्यू अट ऑफ ट्रेनिंग पीपल तो राइट एन इमेजिनेटिव राइटिंग लिखने के लिए कई बाप शिक्षन भी दिया जाता है ट्रेनिंग काफी ऐसे कोलीजी होते हैं जो की क्रेटिव राइटिंग का काम सिखात है एंड ताकि वो जो स्टूडेंट्स है वो आगे चलकर राइटर बनना चाहे तो बन सके हैं इमेजिनेशन और पोईट्री डियों इंस्ट ऑफ दे नाइंटीं सेंज्री वो सपोस्ट ड्वैल विद नेचुलनेस इमेजिनेशन और पोईट्री जो है वो नेचुल मानी ज होती थी ऐसे इंग्लिश की बुक्स में आपने कई कवीता है पढ़ी होगी पढ़ी होगी एंड वो जो पोईट्री वो काफी पुरान ही होती थी एंड उस टाइम पर कोई ऐसा ट्रेनिंग का प्रोसेस भी नहीं था कि लोगों को ट्रेनिंग दी जाती हो ट्रेंड किया जा लोग के अंदर ऐसी टैलेंट ऐसा टैलेंट मोजूद था तो क्यूं था बिगोज देट वोज नैच्रल देट वोज गोडिफ्टिड है न तो यह कहना भी सही नहीं होगा कि बिना ट्रेनिंग दिये इंसान क्रेटिव आइडिंग नहीं कर सकता क्यूंकि काफी ऐसे हमको ए पता चलेगा कि वो कितने अच्छी पोएंट लिखते थे जब कि उस टाइम पर वो लिखते थे जब कोई ट्रेनिंग भी ने दी जाती थे उनको इसके लिए एना तो इससे पता चलता है कि वो नैच्रल यह उनका नैच्रल इनके अंदर यह टालेंट था कि वो एकनी चिल्डरन, पिसेंट, हर्मिट्स, जिप्सीज ओल है नोट बिन करॉप्टिड बाइसेशन वर प्रायोरिटाइज एज रिपोजिटरीज ओफ नैच्रल विजडम इसका मदलब है कि जो बच्चे होते थे उस टाइम पर ठीक है सन्यासी होते थे जिप्सीज ठीक है जो कि कर नैच्रल विजडम का भंडार माना जाता था क्योंकि जब हमारे मन में कोई भी गलत विचार नहीं होता जब हमारे मन में कोई भी गलत आदत नहीं होती जब हम चलकपड निंदा इन सबसे दो गहते हैं तो हमारी जो अंदुरूनी जो बुद्धिमानी है नैच्रल विजड पर जिद जादा तर जो पोईम्स वगारा लिखी जाती थी वो ऐसे लोग उद्वारा ही लिखी जाती थी जो की जिनका मन काफी साफ होता था एंड जो की जो की जादा गलत विचार अपनी मन में नहीं लाते थी ठीक है वो लोग उस टाइम पर काफी अच्छी रचनाय लखत थे थे ठीक है ओल्मॉस्ट तो हंड्रड यूर्स लेटर वी स्टिल है नॉट कंप्लिटली जाक्ति देखों दो सौल के बाद भी हम कंप्लिटली इस धागना को नेगलाट नहीं करेंगे रिजाक्त नहीं करेंगे कि नेच्छल्न जरूरी नहीं है क्रेटिव राइटिंग अगर हमें करनी है तो इसके लिए यह भी जरूरत है कि हमारे अंदर टैलेंट भी होना चाहिए कि हम अच्छे से वर्ड्स को औरेंज करें लिख सकें कि वह दूसरे लोगों को सुनने में काफी अच्छे लगें ठीक है मदब कि पोय वगरा या कोई इसे वर्ड़ा क्रेट करने के लिए हमारे अंदर टैलेंट भी होना चाहिए इसके लावार जब इंसान के इंदर टैलेंट भी हो एंड दन उसको ट्रेनिंग भी दी जाए तो बहुत अच्छे से उन बातों को लिख सकता है एक्स्प्रेंग कर सकता है ठीक है एंड लिट्र टैलेंट होना चाहिए था किसी इंसान के अंदर ताकि वो अच्छे से क्रेटिव आइटिंग कर सके एंड इसके लावा उस टाइम पर जो लोग थे जो की क्रेटिव आइटिंग करते थे जो गई था कि उनके पास फैक्ट्वल इंफॉमेशन भी हो ठीक है कि आस पास क्या ह हो रहा है ताकि वो उसके वाई में अच्छे से अभी अगए एंड किसी भी टोपिक पर वो तुरंत पोयम वगरा बना सके या कोई भी रिचना कर सके तो काफी इंप्रोटेंट होता था कि लोग जय वो फैक्ट्वल इंफॉमेशन से भी अवगत रहें उनको पता हो ठीक है एंड दिखे दिखे क्या हुआ फोर्मल ट्रेनिंग दी जाने लगी लोगों को ताकि वो अच्छे से क्रेटिव रैटिंग कर सके ठीक है एंड चलिए हम नेक्स्ट टोपिक पर आते हैं काफी बार क्रेटिव रैटिंग को नैच्रलनेस से जोडने का फायदा भी मिला है ठी ठीक है क्योंकि अगर हम सबको यही बोलेंगे अगर यही बोला जाएगा कि क्रेटिव रैटिंग मिली होतकि एंड से जो के काफी नहीं कर सकते हैं कुछ भी नहीं लिख पाएंगे तो कि जब इनसान को यह खा जाता है कि वह बिना ट्रेनिंग के यह काम नहीं कर सकता तो वह उस काम को करने की कोशिश भी नहीं करता यह तो कॉमन सी बात है तो इसलिए यह बात कही गई कि नहीं जो ग्रेटिव राइटिंग है वह नैचुरल एबिलिटी है उसकी जो नैचुरल शमता है शब्दो को इस तरीके से अरिंज करने की कि वह च्छे से क्रेटिव राइटिंग बना दे पोयम बना दे अच्छी सी पोई ट्री में उसका अच्छा है उसका सरे तो जब इनसान का इसके लिए ट्रेनिंग दी जाती है तो वह व अनना कोई Creative Writing लिख सके एड़ इससे यह फाइदा होगा कि जो marginalized लोग है जिनको हार्शे बधखेर दिया गया है जिनको society में अन्डप्रीविलिज माना जाता है जो कि society में जिनको society में उनकी respect नहीं मिलती जिदने उनको मिलनी चाहिए तो ऐसे लोगों को अपनी बात दूसक लोगों को उनकी situation के बारे में पता चलेगा, उनके mindset के बारे में पता चलेगा, they may not have access to expensive or elite education, so they may not be able to occupy the valorized position in society, but everybody cannot tell story, देखें, जो गरीब लोग थे उस ताइम पर, ठीक है, marginalized and underprivileged जो लोग थे, उनकी हालाकी पहुँच नहीं थी, expensive education तक, उस टाइम पर education काफी महँगी होती थी, and hence, उन लोगों के पास इतने access नहीं होती थी, कि वो education तक अमनी पहुँच को बढ़ा सके, but creative writing करने में हर कोई एबल होता था, ठीक है, story हर कोई लिख सकता है, यहना हर कोई story बना भी सकता है, बता भी सकता है, तो इससे creative writing का विस्तार हुआ, ठीक है, and creative writing जो हर व्यक्ति तक पहुँच सकी, हाला कि जो concept है naturalness का, वो हमारी जो will होती है, उसको नदमाई नहीं कर सकता, मतलब कि, जैसे यह कहा जाता है, कि creative writing जो ही natural है, गोड गिफ्टिड होती है, है ना, तो अगर कोई व्यक्ति सोचें, कि मेरे पास तो ऐससा talent ही नहीं है, कि मैं creative writing मतलब की at-to-time poem बना दू, है ना, तुमंत ही story बना दू, तो ऐसा talent हलाकि हर व्यक्ति के पास नहीं होता, but natural ness का जोई जो concept है, यह हमारी will को undermine नहीं कर सकता, मतलब कि, अगर इंसान के अंदर willpower हो की नहीं, मुझको poem बनानी है, तो बनानी है, चाहे में अंदर talent हो या ना हो, तो अगर इंसान यह सोच ले, तो इसको अच्छी poem बनाने से कोई नहीं कोख सकता, ठीक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जिसकी need होती है, वो है sustained effort, मतलब कि, इंसान लगाता है, प्रयास करता है, और जब वो लगाता, efforts डालता है, डालता है, तो वो एक बहुत ही अच्छी writing का निर्मान कर पाता है, ठीक है, It is interesting that many women in 19th century in India used autobiography to liberate themselves from the chain of tradition, बहुत सारी जो women थी 19th century में, उन्होंने creative writing का सहागा लिया, उन्होंने बहुत अच्छी-च्छी stories लिखी, autobiographies लिखी, ठीक है, poems लिखी even, क्यों लिखी उन्होंने पोयम, ताकि वो अपनी बात को बाकी लोगों तक पहुँचा सके, वो बाकी लोगों तक पहुँचा सके इस बात को कि उनके उपर कितना ज़दा अत्याचार होता रहा है, यह ना सद्यों से, ताकि वो अपने आपको liberate कर सके, ट्रैडिशन्स की चेंज से, रसुंद्री देवी जो थी, अटेंट फेम फो राइटिंग और ओटोबाइग्राफी, रसुंद्री देवी जो थी, उन्होंने अपनी ओटोबाइग्राफी लिखी, उस टाइम पर जब विमेन को डिस्करेज किया जाता था, जब विमेन को यह लाउड नहीं था कि वो पढ़ लिख सके, उस टाइम पर सुंद्री देवी ने अपनी ओटोबाइग्राफी लिखी, जो कि काफी ज़ादा फेमस हुई, और उनको इससे काफी ज़ादा फेम भी मिला, ठीक है, हमें यह नहीं सोचाँ चाहिए, क्योंकि क्रेटिव इमाजिनेशन से अगर रिलेटीड है, नेचरलनेस से अगर रिलेटीड है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि बच्चों आखेल है, हर कोई क्रेटिव आटिग नहीं लिख सकता, इसके लिए इनसान को ज़रूरी है, कि वो लगातार प्रयास करता है, ठीक है, इनसान के अंदर extra, ordinary, tannicity and preserveance होनी चाहिए, ठीक है, firm determination होना चाहिए, इनसान के अंदर दिर्ट निच्चा होना चाहिए, कि मुझको creative writing सीखनी है, सीखनी है, है ना, तो इसे वो व्यक्ति जिसको poem वगार कभी बनानी आती ही नहीं है, वो भी अच्छी poem बना पाएगा, अच्छी creative writing कर पाएगा, तो इनसान के अंदर क्या होना चाहिए, इनसान के अंदर willpower होनी चाहिए, creative writing को सीखनी की, ठीक है, तो अगर उसके अंदर natural, एक राइटर बनने के लिए, सबसे महतरपून गुन जो है, सबसे important जो quality है, वो यह है कि व्यक्ति जो है, वो बुक्स पढ़े जादे जादा, and, सीखर्स देखें, ठीक है, ड्रामा देखें, ठीक है, तो इससे क्या होगा, व्यक्ति जो है, वो अपने आसपास की factual information से भी, अब गतोस को पता हो कि इसके आसपास क्या चल रहा है, तो इन तेनों qualities के द्वागा इंसान जो है, वो एक अच्छा writer बन सकता है, क्योंकि जब हम अच्छा सुनते हैं, अच्छा देखते हैं, एंड जो हम अच्छा पढ़ते हैं, तो हम अच्छा लिख भी पाते हैं, ठीक है, that's the cue, imagination belongs equally to everybody, it is not the preserve of the highly literate and privileged, ठीक है, imagination जो है, जो की natural मानी जाते हैं, कि किसी व्यक्ति के अंदर natural गुन होता है, कि उसके अंदर ऐसे ideas, ऐस imagination हो सकी, जिसे वो एक अच्छी writing, create कर सके, तो ये बात सच तो है, but imagination जो है, वो इक्वल है, everyone, for every person, ठीक है, imagination belongs equally to everybody, ऐसा नहीं है, कि जो बहुती ज़्यादा पढ़ा लिखा विक्ति हो, जो बहुती ज़्यादा जिसको privilege मिले हो, विशेश अधिकार मिले हो, ऐसा नहीं है, कि वही एक अच्छा creative writer बन सकता है, no, कोई भी अच्छा creative writer बन सकता है, so, ये topic था, imagination and writing, आप हमें कमेंट में लिखके बताएगा, कि आपको समझ में आया या नहीं, ठीक है, and हमारी चैनल को जो सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि ऐसी ही important videos हम आपके लिए बनाते हैं, thank you very much,